हेलो एवरीवन, मेरा नाम हुआ नील और आप देख रहे हैं NixTheTricks YouTube channel. आज हमारा बिहार स्पेशल टॉप 1000 का दूसरा दिन है और आज के ही दिन हम लोग भी पहले दिन के तरह ही चर्चा करेंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को फोटो के जरिए समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे फिर से छोटी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर रिविजिटर हैं तो वीडियो को अभी लाइक कर दो, बाद में आप भूल जाते हो। आज का पहला प्रश्न है, पटना में स्थित पर्यटन स्थल कौन सा है? अगम कुआं, सैफ का मस्जिद या मदरसा, तख्त श्री हरि मंदिर, उपयुक्त सभी। Which is the tourist place located in Patna? Agam Kuan, Saif का मस्जिद और मदरसा, तख्त श्री हरि मंदिर, ऑल ऑफ the above. इसका जो आंसर होगा वो उपयुक्त सभी होगा, ऑल ऑफ the above होगा। हम सभी को थोड़ा थोड़ा समझते हैं, सबके बारे में थोड़ा सा हिस्टोरिकल फैक्ट को भी जानते हैं। सबसे पहला हम लोग देखते हैं अगम कुआं को। तो अगम कुआं के बारे में ऐसा कहा जाता है, मैं देखो इतिहास की बातों को भी बीच बीच में बताता चलूंगा क्योंकि आप अच्छे से चीज़ों को समझ सकें। देखो अगम कुआं जो था इसको मौर्य एम्पायर के टाइम में बनाया गया था। मैं आपको बताता हूँ, मौर्यन एम्पायर के टाइम में इनको बनाया गया था और इसको बनवाया किसने था? अशोका ने बनवाया था। तो अशोका ने इसको बनवाया था अगम कुआं को। और जहाँ तक माना जाता है कि ये जो आप जगह देख रहे हो ये हमारा अगम कुआं है, आप इसको समझ के रखिएगा। और ऐसा लोग मानते हैं हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र जगह इसको माना जाता है। और आपको पता होना चाहिए हिंदू के मतलब जो शादी होती है हिंदू की, तो उसमें इंडा पूजा होता है। तो जो पटना के लोग हैं, जो भी वहाँ के रहने वाले हैं, तो यहीं पर इंडा पूजा करने के लिए आते हैं, आपको पता होना चाहिए। इसी के जस्ट पास में आप राइट साइड में यहाँ पे देख सकते हो, ये जो है ये शीतला देवी का मंदिर है। तो दोनों मंदिर और साथ साथ में इंडा पूजा और साथ में जो मेन पूजा होता है शादी से पहले का, वही यहाँ पे हो जाता है और इसीलिए ये जगह बहुत ज़्यादा फेमस है पटना में। नेक्स्ट है सैफ खां मस्जिद या मदरसा। ये इसका दूसरा नाम पत्थर की मस्जिद है। पत्थर की मस्जिद क्यों है? क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पत्थर की मस्जिद है जिसको सैफ खां मस्जिद भी कहा जाता है। यह संपूर्ण रूप से बना हुआ है पत्थर का और इसे बनवाया था किन्होंने, तो जहांगीर का बेटा थे वो, उनका नाम था सैफ मिर्जा, उन्होंने ही इस मस्जिद का निर्माण पटना में करवाया था। नेक्स्ट है हमारा तख्त श्री हरि मंदिर। तख्त श्री हरि मंदिर के बारे में मैं आपको ये फैक्ट कुछ बता देता हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि गुरु गोविंद सिंह का यह जन्म स्थल माना जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये तख्त श्री हरि मंदिर है। गुरु गोविंद सिंह का जन्म यहाँ पर हुआ था और ऐसा लोग मानते हैं कि महाराजा रंजीत सिंह ने 1780 से लेकर के 1839 के बीच में इसका निर्माण कराया था।
तो बहुत ही फेमस ये तीनों के तीनों स्थल हैं हमारे पटना के लिए। और अगर आप पटना मौका मिलेगा कभी जाने का तो आप हर जगह जा कर के घूम के देख सकते हो। मैंने हर जगह को देखा है, इसलिए इनकी फैक्ट थोड़ी बहुत मुझे पता है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय की सर्वप्रथम किसने पहचान की थी? तो नालंदा विश्वविद्यालय की पहचान किसने की थी? तो अलेक्जेंडर किंघम ने, विलियम बेंटिक ने, मार्टिमर व्हीलर ने, विलियम जोन्स ने। Who was the first to identify Nalanda University? Alexander Kingham, William Bentinck, Mortimer Wheeler या विलियम जोन्स। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा अलेक्जेंडर किंघम ने। अलेक्जेंडर किंघम के बारे में मैं बता देता हूँ, ये हमारे श्री अलेक्जेंडर किंघम है और ये ब्रिटिश इंजीनियर हुआ करते थे। और ब्रिटिश इंजीनियर होने के साथ साथ इन्होंने बहुत सारे इवैक्यूएटेड स्थल जो कि हमारे हिंदुस्तान में है, जैसे कि हड़प्पा, ये सब को भी इन्होंने वर्ल्ड आर्कोलॉजिकल मैप पे इंगित करवाया था। साथ साथ मैं आपको इनके बारे में और बता दूं कि हमारे हिंदुस्तान में जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसका भी जो उद्घाटन और मैं कह सकते हो स्टेब्लिश भी हमारे अलेक्जेंडर किंघम साहब ने किया था। और एक बात कही जाती है हिस्टोरियंस के द्वारा, ऐसा माना जाता है कि अलेक्जेंडर किंघम जब हिंदुस्तान आए थे तो इन्होंने हिंदुस्तान की जो धरती को देखा तो इनको ऐसा महसूस हुआ कि हिंदुस्तान का इतिहास इन्हें बुला रहा है, और इसीलिए इन्होंने यहाँ पर आके अलग अलग चीज़ों को जांचा परखा और बाद में इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय का जो अवशेष मिला था उसको सबसे पहले ये पहचाने और उसको बताया कि यह ही नालंदा विश्वविद्यालय है। किस शहर को तुर्की के अर्जे बिहार कहा गया है? बख्तियार खिलजी के बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ कि Bakhtiyar Khilji Afghani Turkish military general थे और वो 1197 से लेकर के 1206 के बीच में हिंदुस्तान में वो आए थे और यहाँ आक्रमण किया था उन्होंने। और माना जाता है कि बुद्धिज़्म को हिंदुस्तान से इन्होंने ही ख़त्म किया था, तो आप इस बात को ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट हमारा है, बिहार के किस शहर में सबसे अधिक तीर्थयात्री आते हैं? तो आपको पता होना चाहिए बिहार में सबसे ज़्यादा तीर्थयात्री कहाँ आते हैं? बोधगया में आते हैं। Which city in Bihar receives maximum number of pilgrims? तो आपको पता होना चाहिए बोधगया है। बोधगया में हिंदुस्तान के ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के अलावा चाइना, जापान, मंगोलिया, ये सब कंट्री के भी लोग यहाँ पर आते हैं, यात्रा करते हैं। बस किन के लिए? तो बहुत बुद्ध के लिए। बुद्ध के बारे में छोटा सा आपको फैक्ट बता देता हूँ कि बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनका जन्म 563 BCE में हुआ था और इनका जन्म हुआ था कहाँ? तो इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में। ये शाक्य कुल के थे और इनका डेथ हुआ था 483 BCE में और कहाँ हुआ था? कुशीनगर में हुआ था। इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पीपल के पेड़ के नीचे में और इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था और इनकी माता का नाम महामाया था। आप इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट है, गया शहर में पर्यटकों को देखने के योग्य क्या है? तो सबसे पहला है अक्षयवट वृक्ष, ब्रह्मयोनि पहाड़ी, सूर्य मंदिर, उपर्युक्त सभी। What is the worst thing for tourist in Gaya city? Akshayavat tree, Brahmayoni hill, sun temple, all of above. तो मैं सबके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको बता देता हूँ। अक्षयवट के बारे में बता देता हूँ कि एक्चुअली इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर होगा उपर्युक्त सभी। ये सारे के सारे जगह देखने के लायक हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अक्षयवट। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नरेंद्र मोदी भी अक्षयवट को देखने आए थे। इसके बारे में फैक्ट यह कहा जाता है कि एक ऋषि थे जिनका नाम था मार्कंड सेज, मार्कंड साधु थे। उन्होंने कहा था किनको, नारायण को कहा था कि आप अपनी शक्ति को दिखाइए, आप अगर शक्तिशाली हैं तो कुछ ऐसा करके दिखाइए जिससे मैं आपकी शक्ति पर भरोसा कर सकूं। तो वो नारायण क्या किए कि कुछ समय के लिए पूरे पृथ्वी पर उन्होंने बाढ़ ला दिया और बाढ़ लाने के बाद ऐसा माना जाता है कि यह जो वृक्ष था पूरे पृथ्वी पर बाढ़ आने के बावजूद भी स्वर्ग से दिख ही रहा था। और आप यहाँ पे फोटो में देख सकते हैं कि यहाँ पर यह नारायण का इमेज है। और ऐसा माना जाता है कि जो अक्षय वृक्ष है, यह वृक्ष पृथ्वी में तो आपको ऐसा प्रतीत होगा कि इसके जड़ पृथ्वी में है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इसका जड़ स्वर्ग में है। लोग इस चीज़ को मानते हैं। नेक्स्ट है हमारा ब्रह्मयोनि पहाड़ी। इसके बारे में बताता हूँ। ये है ब्रह्मयोनि पहाड़ी और ये रिलेटेड किस चीज़ से है, तो ये रिलेटेड है बौद्ध धर्म से। अब बौद्ध धर्म में इसका क्या इंपॉर्टेंस है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे किसी अग्नि का मतलब बुद्ध भगवान ने अग्नि का शायद पूजा किया था और अग्नि के जरिए उन्होंने किसी प्रकार की विशिष्ट ज्ञान की प्राप्ति की थी, इसीलिए ब्रह्मयोनि पहाड़ी फेमस है बिहार में और ये रिलेटेड है बुद्ध धर्म से। नेक्स्ट हमारा आता है सूर्य मंदिर। सूर्य मंदिर के बारे में आप देख सकते हो, सूर्य मंदिर भी बिहार में ही है। इसको एक्चुअली देव सूर्य मंदिर कहा जाता है। सूर्य मंदिर तो वैसे कोणार्क में है, आपको पता होना चाहिए, लेकिन यहाँ जो बिहार में सूर्य मंदिर है वो देव सूर्य मंदिर है। और देव सूर्य मंदिर एक्चुअली औरंगाबाद में स्थित है और ये फेमस किस चीज़ के लिए है, तो छठ के लिए फेमस है। ऐसा माना जाता है कि जो भी डिवोटीज़ होते हैं, पूजा करने वाले होते हैं, और वो लोग यहाँ जाते हैं सूर्य मंदिर में और यहाँ जो भी विश मांगते हैं तो सन गॉड उनकी विश को पूरा कर देते हैं। और जैसा कि आपको पता होना चाहिए, कोणार्क वाला जो सन टेम्पल है वो पूरब की तरफ है क्योंकि सूरज पूरब में उगता है, लेकिन देव सूर्य मंदिर जो औरंगाबाद में स्थित है वो आपको पश्चिम की तरफ है। ध्यान में रखिएगा, वो पश्चिम की तरफ है और डूबते हुए सूर्य की तरफ है वो बना हुआ। ऐसा हमारे धर्म कर्म की किताब में लिखा हुआ है, हिंदू धर्म की किताब में, कि विश्वकर्मा को सूर्य ने कहा था कि आप एक रात के अंदर में यह मंदिर बना के दे दीजिए। और विश्वकर्मा ने गलती से वो रात में जो बनाने लगे तो उन्होंने शाम के टाइम में बनाना शुरू किया था और इसी गलती में यह सूर्य मंदिर पश्चिम की तरफ बन गया, बल्कि उसे बनना चाहिए था पूरब की तरफ में। तो आप ध्यान में रखिएगा इन चीज़ों को। ये हमारे धर्म कर्म की किताब में ये सब बातें लिखी हुई हैं, मैं अपने से ये बात नहीं कह रहा हूँ।
नेक्स्ट है हमारा बोध गया राजगीर नालंदा टूरिस्ट सर्किट के विकास के लिए भारत सरकार ने कितने राशि की आवंटन की है? How much amount was allocated by Government of India for the development of Bodh Gaya Rajgir Nalanda tourist circuit? आप लोग देख सकते हो ये सारे के सारे बोध गया, राजगीर और नालंदा, ये सारे के सारे आप सर्किट हैं। आप यहाँ पे मैप में देख सकते हो ऑरेंज लाइन जो है वही डिनोट करता है किसको, बोध गया, नालंदा और राजगीर को। यहाँ पर यही तीन जगह, ये जो जगह है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जगह पे यह तीनों जगह है। और इसके लिए सरकार ने कितना, तो 1922.42 लाख रुपए का आवंटन किया है बस इस चीज़ के लिए कि यह सर्किट बन सके और बिहार में टूरिज्म किसी न किसी प्रकार से बढ़ सके। नेक्स्ट है हमारा बिहार में पर्यटन के विकास के लिए कौन सी कार्य किए जाने की आवश्यकता है? What works need to be done for the development of tourism in Bihar? तो बिहार की अच्छी छवि का निर्माण और प्रचार, देखो सबसे पहला ये। उसके बाद भौतिक आधारित अधिसंचरण में सुधार, बेहतर नागरिक सुविधाएं और विकास, या ये सभी। Creating and promoting a good image of Bihar, improvement in physical infrastructure, development और बेटर सिविक एमिनिटीज, या ऑल ऑफ these. इसका आंसर होगा ऑल ऑफ these. क्यों, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अगर बिहार की छवि अच्छी नहीं रहेगी तो बिहार में कोई भी पिलग्रिमेज नहीं आएंगे, कोई भी यात्री या फिर ट्रैवलर्स नहीं आने वाले हैं। देखो भौगोलिक अधिसंरचना में सुधार की क्यों जरूरत है, क्योंकि अगर सड़क मार्ग वगैरह अच्छा नहीं रहेगा तो भी यात्रियों को आने में यहाँ पर समस्या होगी। और सबसे अंतिम में बेहतर नागरिक सुविधा का विकास और सिविक एमिनिटीज़ को भी ठीक करना है, मतलब जो लोग यहाँ पे आए उनको सेवा सत्कार अच्छे से मिल सके, इन सब चीज़ों का होना चाहिए। उसके बाद ही हमारे बिहार में पर्यटन टूरिज्म अपने मतलब उत्कर्ष पे जा सकेगा। ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शेरशाह की प्रशासनिक प्रयोगशाला किसे कहा जाता है? Who is Sher Shah administrative laboratory? तो सासाराम, दिल्ली, चुनार पटना। आप यहाँ पे देख सकते हैं यह शेरशाह का इमेज है। शेरशाह का बचपन का नाम फरीद हुआ करता था, फरीद खान। और माना जाता है कि सूरी डायनेस्टी के ये, सूरी डायनेस्टी ध्यान रखिएगा, सूरी डायनेस्टी के ये संस्थापक थे। और एक और बात इनके बारे में कही जाती है कि रूपी जो है करेंसी, रूपी को सबसे पहले इन्होंने ही चलवाया था, ये बात भी कही जाती है। और रूपी से पहले टांका चलता था, टांका याद रखिएगा TANKA, लेकिन टांका को बाद में इन्होंने ही, शेरशाह सूरी ने ही चेंज करके क्या कर दिया, रूपी। और वास्तविकता में यह भी बात है कि हमारे हिंदुस्तान में जो रुपया आज चल रहा है, रूपी जो चल रहा है, वह इन्हीं के द्वारा शुरुआत करी गई थी। इसके साथ यह भी कहा जाता है कि आपको पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ जीटी रोड है, आपको पता है ग्रैंड ट्रंक रोड, आप इसको जानते हो जीटी रोड। तो जीटी रोड एक्चुअली बनवाया किनके द्वारा गया था? शेरशाह सूरी के द्वारा बनवाया गया था, यह बात कही जाती है। लेकिन इसके साथ साथ एक और अवधारणा यह मानी जाती है कि जीटी रोड एक्चुअली चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा बनवाया गया था। एक्चुअली क्या है मैं आपको बताता हूँ, फैक्ट क्या है। ये जीटी रोड, आप इसको इमेजिन में लिखिएगा, ये जीटी रोड है, तो इसके जस्ट बगल में सटा हुआ चंद्रगुप्त मौर्य ने भी अपना एक रास्ता बनवाया था जिसको उत्तर पथ कहा गया है, जिसको बाद में दोनों को मिला करके, मतलब ये पूरी की पूरी ही चैनल को जीटी रोड कहा जाता है बाद में। एक्चुअली जीटी रोड को ही उत्तर पथ कहा जाता है। और उत्तर पथ का निर्माण किसने करवाया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने करवाया था। और हमारे जो शेरशाह सूरी थे, शेरशाह सूरी ने उसी उत्तर पथ को एक्सटेंड करवा करके वेस्ट बंगाल तक उन्होंने बिजनेस और साथ साथ में यातायात के लिए इन्होंने शुरुआत की थी। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, किस स्थान की सर्वप्रथम पहचान प्रसिद्ध पुरातत्व शास्त्री अलेक्जेंडर किंगडम ने की थी? Which place was first identified by famous archaeologist Alexander Cunningham? तो इसका जवाब है नालंदा। आप देख सकते हो नालंदा में हर साल कोई भी पर्व होता है, त्यौहार होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे नालंदा में किसी प्रकार का इनॉग्रेशन हो रहा है, बाहर से भी लोग आते हैं, साथ में नालंदा के जो आम निवासी होते हैं वो भी इस चीज़ में भाग लेते हैं। और इस जगह को सबसे पहले जो खोजे थे वो हमारे अलेक्जेंडर किंगडम साहब खोजे थे। ये ब्रिटिश आर्कोलॉजिस्ट थे और इन्होंने ही वर्ल्ड के आर्कोलॉजिकल मैप पे सिंधु घाटी सभ्यता को सबसे पहले अंकित करवाया था। आज का अंतिम प्रश्न है, महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? वैशाली में, राजगीर में, पाटलिपुत्र में, पावापुरी में। Where did Mahavir die? तो महावीर की मृत्यु आपको पता होना चाहिए पावापुरी में हुई थी। आप देख सकते हो यह जगह पावापुरी है। पावापुरी का वही फेमस मंदिर है जहाँ पे भगवान महावीर की मृत्यु हुई थी। और आपको एक बात मैं बता देता हूँ, महावीर जो भगवान थे वो जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे। और यहाँ तक अगर आप हमारी वीडियो को देख गए हैं तो आपको शायद वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करना। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट डे हम लोग नए कंटेंट के साथ इसी सीरीज़ में मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and stay blessed.